आज हम बनाएंगे प्रोटीन से भरपूर स्नैक। जी हाँ, गलौटी कबाब। जो लोग डाइट पे हैं या जो हेल्थ कॉन्शियस है उनको तो ये रेसिपी देखनी ही चाहिए और बाकी सबको भी। और उसके पहले सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जी हाँ, हम अब 3000 फैमिली बन गए हैं। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए। galouti kebab के लिए हमें एक कप राजमा चाहिए, कोई भी वैरायटी ले सकते हैं। रात भर उसको सोक करना है या 10 घंटे तो कर ही लीजिएगा। जब अच्छे से सोक हो जाएगा तो उसके बाद हम लोग को इसको बॉईल करना है। तो ये देखिए दाने बड़े हो जाते हैं। उसके बाद हम लोग इसे कुकर में डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालकर आपको इसको सीटी लगाना है। सीटी मतलब, अ, क्योंकि मैश ही करना है तो अच्छे से करना है, 4-5 सीटी तो देना ही होगा। अगेन डिपेंड ऑन कुकर, पानी, सब कुछ फ़र्क पड़ता है। ये देखिए जब आपका ऐसा मैश ही हो जाए फिर हम लोग इसको छानेंगे और ठंडा करेंगे, क्योंकि गरम-गरम हम लोग नहीं कर सकते। फिर मसालों में थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर है, लाल मिर्च पाउडर है, फिर जीरा पाउडर है, सब एक एक चम्मच, हाफ हाफ चम्मच ही है, जैसे आपका राजमा क्वांटिटी रहेगा। थोड़ा धनिया पाउडर डाल लीजिएगा। फिर अदरक लहसुन का पेस्ट है। उसके बाद फिर ये मैंने थोड़ा सा 2 चम्मच दूध में केसर डाल दिया था, फ्लेवर और कलर। काजू ज़रूर डालिएगा, 4-5 दाने काजू, थोड़ा सा तेल 2 चम्मच। उसके बाद पे-, पेस्ट के बाद हम लोग को बाइंडिंग के लिए यहाँ पे आप सत्तू यूज़ कर सकते हैं या बेसन। अच्छा, बाइंडिंग के लिए मतलब क्या, आराम से ही हो, नहीं तो जब आप फ्राई करेंगे ना तो टूट जाएगा। जैसे मैंने 1 कप राजमा में 4 टेबलस्पून बेसन यूज़ किया है, आप 4 से 5 आराम से कर सकते हैं। चाहे तो बॉइल्ड आलू भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फिर वो हेल्थ वाला नहीं बन पाएगा। उसको थोड़ा देर आधा घंटा छोड़ दीजिएगा। उसके बाद अब यहाँ पर फ्राइंग का 2-3 प्रोसेस है। अगर आपको एकदम करारे चाहिए तो थोड़ा तेल ज़्यादा डालना होगा, और आप चाहें तो 1 चम्मच ऑलिव ऑयल में भी कर सकते हैं, और एयर फ्राई तो आप कर ही सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जैसा आप तेल डालेंगे वैसा इसका कलर आएगा, और ये धीमे आंच में ही करना है, और ये बहुत अच्छा लगता है, बिलीव करिए। आप, अ, राजमा की जगह काला जो चना होता है ना, ब्राउन चना, उसको भी आप बॉईल करके सेम मसाले डालना है। धनिया पाउडर, जीरा पाउडर का रेशियो हमेशा वन इज़ टू, जैसे कि अगर 2 चम्मच धनिया है तो 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच धनिया है तो हाफ चम्मच जीरा, काली मिर्च 1/4। ये देखिए हमारा ये थोड़ा ज़्यादा तेल में कुरकुरा सा रेडी है, बट मैं आपको कम तेल में भी दिखाऊंगी। ये तो मैं एक पार्टी के लिए तैयार कर रही थी, लेकिन अगर जैसे कि हेल्थ के लिए खाना है या प्रोटीन ही खाना है तो बस अब इसी को मैं पूरा स्प्रेड करके इसमें 6-7 बना लूँगी, और इसके बाद ही ये तेल बचेगा। तो ये इसका शेप बनाने के लिए आपको अपने हाथ में हल्का ऑयल लगा लीजिएगा ताकि ये चिपके नहीं।
और ये देखिए, ऐसे करके आप सब रेडी कर सकते हैं और आपका ये सिंपल सा कबाब रेडी है। आप लोगों को सरप्राइज़ कर सकते हैं अपने घर में पार्टी में बुलाकर या फैमिली मेंबर को भी। अगर आपको इसका नॉन वेज वर्जन देखना है तो आप इसे ज़रूर कमेंट करिए और मुझे बताइए। अगर आपको देखना है तो मैं इसकी रेसिपी ज़रूर डालूँगी। तो इसी तरह ये कम तेल में भी बनता है, एयर फ्राइड भी होता है, जैसा आपका मन हो। फिर हरी चटनी की रेसिपी मैंने पहले से ही डाल दी है, आप इसे उसके साथ ज़रूर खाइए, सॉस के साथ खाइए, जिसके साथ मन हो। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए, मोटिवेशन मिलता है। और मैं बहुत खुश हूँ, अब हम लोग थ्री थाउजेंड सब्सक्राइबर्स की फैमिली बन गए हैं। इसी तरह आप हमारा शो देखिए, हमें प्यार दीजिए। और देखिए बातों ही बातों में हमारा ये कम तेल वाला भी बिल्कुल रेडी हो गया है। मैं आपको इसको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा बना है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। बाय।